नमस्कार दोस्तों, जय हिंद, वंदे मातरम। आप सभी का स्वागत अभिनंदन है टीटी फैमिली शिक्षकों के परिवार jaiswal Coaching Center पर, पावर्ड बाय शिक्षा ही प्रकाश है। दोस्तों बात करेंगे प्रैक्टिस सेट की बात करेंगे, मॉडल पेपर की बात करेंगे, CDP child development and pedagogy की बात करेंगे, आपके सिलेबस के अकॉर्डिंग, आपके एग्जाम पैटर्न के अकॉर्डिंग। प्रैक्टिस सेट नंबर ये आपका दोस्तों फाइव है। इसके पहले four practice set already complete कर चुके हैं। अगर आपने नहीं देखा तो यहाँ पे आई बटन ऑलरेडी लिंक दे दिया गया है, आप लोग देख सकते हैं। प्रत्येक क्लास, प्रत्येक प्रैक्टिस सेट, प्रत्येक मॉडल जो है फ्री ऑफ कॉस्ट है, क्योंकि राष्ट्र हित में टीटी फैमिली है, शिक्षकों का परिवार है, आपका परिवार है। चलिए शुरुआत करते हैं। संपूर्ण कंसर्न से लिया गया न्यू एग्जाम पैटर्न के अकॉर्डिंग, न्यू सिलेबस के अकॉर्डिंग जान लेते हैं तीस में से आप लोगों का कितना स्कोर है, आप लोगों का फीडबैक कितना है। पहला प्रश्न आप लोगों के स्क्रीन पर है। शारीरिक, मानसिक एवं व्यक्तित्व विकासों की मूल आधारशिला किस काल में रखी जाती है? प्रौढ़ावस्था, बाल्यावस्था, किशोरावस्था या शैशवावस्था की बात करेंगे। देखिए शारीरिक, मानसिक एवं व्यक्तित्व विकासों के मूल जो आधारशिला आपके किशोरावस्था पर ही रखी जाती है या बाल्यावस्था पर रखी जाती है। सभी बताइए, दोनों ऑप्शंस पर काफ़ी ज़्यादा कंफ्यूजन होता है, लेकिन देखिए यहाँ पे मूल आधारशिला रखने की बात कर रहा है, ठीक है, परिपक्व की बात नहीं कर रहा। तो रखने में बाल बाल्यावस्था की बात करेंगे, छः से लेके बारह वर्ष तक की अवस्था की बात करेंगे, तो बाल्यावस्था हमारा ऑप्शन सही हो जाएगा। अगला, जीन पियाजे जी की संज्ञानात्मक विकास की अवस्थाओं में निम्नलिखित में से कौन सा सम्मिलित है? तो संवेदी गामक अवस्था जन्म से लेकर दो वर्ष तक की अवस्था, मूल संक्रियात्मक अवस्था जीन पियाजे जी की तृतीय अवस्था है जो आपकी सात से लेकर ग्यारह वर्ष तक की अवस्था है, औपचारिक या अमूर्त ग्यारह से लेकर पंद्रह या ग्यारह वर्ष से आगे की अवस्था है। तो ये सभी जो है जीन पियाजे जी की तीनों अवस्थाएं हैं और एक अवस्था अवस्थ और होती है पूर्व संक्रियात्मक अवस्था जो कि दो से लेकर सात वर्ष तक की अवस्था कहलाती है। अगला यह कथन है कि एक उत्तेजक प्रतिमान जो एक प्रतिमान के समय क्रियाशील है, यदि वह दोबारा हो गया तो उस प्रतिक्रिया को उत्पादित करने की प्रवृत्ति रखेगा। तो निम्नलिखित में से किस सीखने के सिद्धांत को यह इंगित कर रहा है? तो आप सभी लोग जानते हैं ये गुथरी के प्रतिस्थापन सिद्धांत को इंगित कर रहा है। सेकंड ऑप्शन सही हो जाएगा। अगला प्रश्न यहाँ पे पूछा गया फोर्थ नंबर प्रश्न जो आप लोगों की स्क्रीन पर है। शिक्षण अधिगम में मनोविज्ञान के महत्व के संबंध में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही दिया गया है? देखिए शिक्षण अधिगम में देखा जाए मनोविज्ञान के महत्व के संबंध में कथन जो दिया गया है, जो हमारा सही कथन दिया गया है वह हमारे चयन करना है।
शिक्षार्थी को जानने में सहायक, शिक्षक को स्वयं को जानने में सहायक, प्रभावी अधिगम प्रक्रिया में सहायक, शिक्षक की व्यवसायिक वृद्धि में सहायक। तो ये सारी चीज़ें हमें आती हैं, लेकिन कहीं ना कहीं फोर्थ ऑप्शन आपको लग रहा होगा शिक्षक की व्यवसायिक वृद्धि में सहायक या शिक्षण अधिगम में मनोविज्ञान के महत्व से संबंधित कैसे हो सकता है। ठीक है, सभी आप लोग यही सोच रहे होंगे। तो यहाँ पर देखिए चारों ऑप्शन हमारे सही होंगे। डी ऑप्शन एनसीईआरटी ने यहाँ पे डी ऑप्शन को माना है वन थ्री टू फोर। क्या हम सही कर रहे हैं? सभी लोग बताइएगा। तो यहाँ पे देखिए, यहाँ पे शिक्षण अधिगम में मनोविज्ञान को महत्व देखा जाए तो आपका शिक्षार्थी को जानने में सहायक, शिक्षक को स्वयं को जानने में सहायक, प्रभावी अधिगम प्रक्रिया में सहायक, शिक्षक की व्यवसायिक वृद्धि में सहायक। तो व्यवसायिक वृद्धि से संबंधित ये आपका नहीं होगा, ये निगेटिव माना जाएगा। व्यवसायिक मतलब ये व्यवसाय से संबंधित है तो शिक्षक के व्यवसाय नहीं माना जाता। वन टू थ्री वाला ये ऑप्शन हमारा सही हो जाएगा, जो कि बी ऑप्शन दिए गए हैं। अगला है, आसुबेल के अनुसार किस प्रकार के सीखने में समस्या का समाधान निहित होता है? रटकर, अर्थपूर्ण, खोजपूर्ण या निरंतर। देखिए प्रोफेसर आसुबेल की बात करें, इनके अनुसार जो है सीखने की समस्या का समाधान जो निहित होता है वह आपकी खोजपूर्ण सीखने पर होता है। थर्ड ऑप्शन सही हो जाएगा। अगला प्रश्न सभी कमेंट कीजिएगा मेरे प्यारे प्यारे भाइयों के प्यारी प्यारी बहनें, जिनका सपना है इस बार एग्जाम फतेह करना, एक सौ एक परसेंट बिल्कुल सिलेक्शन पाना है, तो आपका एक एक कमेंट फीडबैक सर्वोपरि है, सर्वमान्य है, सभी कमेंट कीजिएगा। साथियों, दो या दो से अधिक व्यक्तियों के मध्य तथ्यों, विचारों, मतों तथा भावनाओं का आदान प्रदान क्या कहलाता है? इसी को हम क्या कहते हैं? संप्रेषण कहते हैं। तीसरा वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। अगला है एजुकेशनल साइकोलॉजी। जी हाँ साथियों, शिक्षा मनोविज्ञान को कोग्निटिव व्यू पुस्तक किस प्रसिद्ध मनोवैज्ञानिक की है? तो आप सभी लोग परिचित होंगे, काफ़ी बार यह रिपीट हुआ प्रश्न है, काफ़ी बार पूछा भी गया प्रश्न है। ये डेविड आसुबेल की बात करेंगे। आठवां प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा शिक्षण प्रतिमान का कार्य नहीं होता? देखिए शिक्षण प्रतिमान के कार्यों से संबंधित प्रश्न पूछा जाता है, तो पाठ्यक्रम की रूपरेखा बनाना, अनुदेशात्मक सामग्री का विकास एवं चयन करना, शिक्षण अधिगम परिस्थिति में शिक्षक की क्रिया को निर्देश देना, ये तीनों शिक्षण प्रतिमान के कार्य हैं हमारे। लेकिन सामाजिक कौशलों का चयन करना ये शिक्षण प्रतिमान का कार्य नहीं होगा। तो according to questions right option number D option सही हो जाएगा। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सी कंप्यूटर सहायक अधिगम की विशेषता नहीं होती? तो ये हमें मालूम होना चाहिए कि कंप्यूटर सहायक अधिगम में कौन कौन सी विशेषता होती है। ठीक है, तो कंप्यूटर यंत्र एक शिक्षार्थी के मध्य सोद्देश्य अंतःक्रिया होती है, बिल्कुल सही बात है। व्यक्तिगत शिक्षार्थी की भी सहायता के लिए होता है। वांछित अनुदेशात्मक उद्देश्यों को स्वयं की योग्यता से प्राप्त करना, यह भी हो सकता है। श्रेष्ठ चिंतन व्यूह रचनाओं का विकास, तो फोर्थ ऑप्शन हमारा कंप्यूटर सहायक सामग्री की विशेषता संबंधित नहीं होगा, बाकी ये सारे ऑप्शन सही हो जाएंगे, यानी कि हम केवल फोर डी ऑप्शन को चयन कर लेंगे। अगला प्रश्न, निम्नलिखित में से कौन सा कथन मानसिक स्वास्थ्य के लिए सत्य नहीं होता है? देखिए, मानसिक स्वास्थ्य के लिए अगर देखा जाए तो व्यक्तित्व की पूर्ण एवं संतुलित क्रियाशील होता है, तनाव, अंतर्द्वंद एवं हताशा को कम करना, जीवन की वास्तविकताओं को स्वीकार करने एवं सामना करने की योग्यता की बात करेंगे। लेकिन यहाँ पे जो दिया गया है आपका प्रक्षेपण एवं प्रतिक्रिया क्रिया का निर्माण, यह मानसिक स्वास्थ्य के विषय में आपका सत्य नहीं दिया गया है, इसलिए according to question second option B वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। अगला, निम्नलिखित में से कौन सा विद्यालयी प्रभावशीलता के मूल निर्धारक कारक होते हैं? देखिए यहाँ पे प्रश्न बहुत ही इंटरेस्टेड है, प्रश्न ध्यानपूर्वक समझिएगा। विद्यालयी प्रभावशीलता के मूल निर्धारक कारक पूछा गया है, तो यहाँ पे जो राइट ऑप्शन हो जाएगा हमारा पाठचर्या भी है, प्रबंध तंत्र भी है और शिक्षक भी है, तो उपरोक्त सभी वाले ऑप्शंस को हम चयन कर लेंगे, डी ऑप्शन सही हो जाएगा। टेलीग्राम से अवश्य जुड़िए, नोट्स पीडीएफ फाइल प्राप्त कीजिए, लिंक दे दी गई है। साथ ही साथ इंस्टाग्राम फेसबुक पेज से अवश्य जुड़ जाइएगा। jaiswal sir से आप लोग डायरेक्टली इंस्टाग्राम पर बात कर सकते हैं, अपनी ओपिनियन जो भी आपसे प्रॉब्लम हो शेयर कर सकते हैं, ठीक है। चलिए अगला प्रश्न है, शिक्षा में व्यवहारवाद का विचार किस मनोविज्ञान ने दिया है? देखिए जब भी व्यवहारवाद का जिक्र होता है, व्यवहारवाद के विचार का जिक्र होता है, मनोवैज्ञानिक का जिक्र होता है, एक ही नाम आता है J B Watson, John Watson, B option सही हो जाएगा। अगला शैक्षिक तकनीकी जिसका उद्गम भौतिक विज्ञान एवं अभियांत्रिकी से है, वह आपका शैक्षिक तकनीकी फर्स्ट है, सेकंड है, हार्डवेयर है या सॉफ्टवेयर उपागम है। नीचे आपके कूटनी, ठीक है, कूट में कोड वर्ड में दिया गया है, इस कोड वर्ड को हमें चयन करना है। देखिए शैक्षिक तकनीकी जिसका उद्गम भौतिक विज्ञान एवं अभियांत्रिकी से हुआ वह शैक्षिक तकनीकी फर्स्ट है और हार्डवेयर की बात करें, यानी फर्स्ट और थर्ड वाला सही हो जाएगा, यानी कि पहला ऑप्शन यहाँ पर सही हो जाएगा। नो डाउट, आई होप आप सभी लोग समझ गए होंगे। अगला प्रश्न, निम्नलिखित में से कौन सा संवेगात्मक बुद्धि का आयाम नहीं होता? तो ये हमें पता होना चाहिए। क्या पता होना चाहिए? संवेगात्मक बुद्धि के आयाम के बारे में हमें पता होना चाहिए। तो आप जानते हैं संवेगों का प्रत्यक्षीकरण, मूल्यांकन, अभिव्यक्ति, संवेगों की समझ और विश्लेषण, चिंतन का संवेगात्मक और सुगमीकरण, ये तीनों ऑप्शन जो है संवेगात्मक बुद्धि के आयाम की बात करेंगे। लेकिन जो समस्या समाधान की जन्मजात क्षमता होती है यह संवेगात्मक बुद्धि का आयाम नहीं होगा, इसलिए according to question C option यहाँ पर सही हो जाएगा। अगला, प्रभावी निम्नलिखित तत्वों को उनके सही क्रम में व्यवस्थित कीजिए। सही क्रम में व्यवस्थित करना है तो सही क्रम क्या होगा सभी लोग बताइएगा। इनके प्रभावी तत्वों के बारे में बात कर लें, इनके सही क्रम के बारे में बात कर लेते हैं। तो सही क्रम जो होता है हमारा होता है, पहले होता है आदा या निवेश होता है, इसके बाद प्रक्रिया होती है, इसके बाद प्रदा या उत्पाद होता है, इसके बाद पर्यावरणीय संदर्भ होता है। ठीक है, तो निवेश पहले होता है, पर्यावरणीय संदर्भ बाद में, ये नोट कर लेना।
निम्नलिखित में से कौन सा स्तर जो है लॉरेंस कोहलबर्ग के नैतिक विकास के सिद्धांत से संबंधित नहीं? तो आपने पढ़ा होगा लॉरेंस कोहलबर्ग के बारे में, पढ़ा होगा परंपरागत स्तर, पूर्व नैतिक स्तर, आत्मअंगीकृत नैतिक मूल्य स्तर पढ़ा होगा, लेकिन क्रियात्मक स्तर आपने नहीं पढ़ा होगा। तो लॉरेंस कोहलबर्ग के नैतिक विकास का सिद्धांत नहीं होगा, इसलिए अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन थर्ड वाला ऑप्शन हमारा सही हो जाए। जीन पियाजे जी के अनुसार नैतिक विकास की अवस्थाएं इंगित करती हैं। तो पियाजे जी के अनुसार जो नैतिक विकास है, नैतिक विकास की अवस्थाएं हैं वह किस प्रकार से इंगित करती हैं? तो वह आपके संक्रमण अवस्था की बात करेंगे और आत्मकेंद्रित अवस्था फर्स्ट और फोर्थ, यानी कि जो हमारा यहाँ पर सी ऑप्शन दिया गया वह हमारा सही हो जाएगा। आई होप सभी प्यारे में सभी शिक्षक बंधु अच्छे तरीके से समझ पा रहे हैं और अपना अपना स्कोर जरूर कमेंट कीजिएगा। आउट ऑफ थर्टी में से संपूर्ण सिलेबस में से आप लोगों का फीडबैक क्या है, आप लोगों का स्कोर कितना है। और 50 प्लस हम यहाँ पे प्रैक्टिस सेट करने वाले, जी हाँ 50 से अधिक प्रैक्टिस सेट करने वाले हैं, जो आपके CDP बाल विकास, मनोविज्ञान, साइकोलॉजी पूरा यहाँ पे कंप्लीट तैयारी आपकी हो जाएगी। सीखने के सिद्धांतों के विषय में निम्नलिखित में से कौन सा सत्य नहीं दिया गया है? तो सीखने से संबंधित सिद्धांत के बारे में पता जानें कि संपूर्ण प्रक्रिया में शिक्षक की भूमिका सर्वाधिक महत्वपूर्ण होती है। यह हमारा सीखने से सिद्धांत संबंधित सत्य नहीं होगा, क्योंकि शिक्षक की यहाँ पे भूमिका सर्वाधिक दे दी गई। ठीक है, अगर बालक की दी जाती तो हम मान सकते थे। ठीक है, अगला प्रश्न, निम्नलिखित में से कौन सी अवधि जो है यौन यौवन आरंभ अर्थात एज ऑफ प्यूबर्टी कहलाती है? काफ़ी बार पूछा गया है, रिपीटेड प्रश्न है। तो ये हो जाएगा तेरह से लेकर सोलह वर्ष, थर्ड वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। निम्नलिखित में से कौन सा कथन शिक्षण में शिक्षण अधिगम सामग्री की उपादेयता से संबंधित नहीं होता है? तो देखिए, प्रत्यक्ष अनुभव का अच्छा विकल्प, विषय वस्तु की स्पष्टता, कक्षा कक्ष वातावरण को जीवंत एवं सक्रिय बनाना, ये तीनों कथन जो है शिक्षण में शिक्षण अधिगम समग्र उपादेयता से संबंधित है, लेकिन शिक्षण के मूल्यांकन की प्रक्रिया में सहायक ये हमारा कथन रॉन्ग दिया गया है। According to question right option number B option सही हो जाएगा। अगला प्रश्न है, शिक्षक प्रभावी अन्वेषण प्रदान करने हेतु जिन स्रोतों का प्रयोग करता है उनको क्या कहते हैं? शिक्षण सामग्री, द्वितीयक स्रोत, प्राथमिक स्रोत या शिक्षण तकनीक कहते हैं। देखिए साथियों, शिक्षक प्रभावी अन्वेषण प्रदान करने हेतु जिन स्रोतों का प्रयोग करता है वह जो स्रोत कहलाते हैं वह शिक्षण सामग्री होती है। पहला ऑप्शन सही हो जाएगा। अगला, निम्नलिखित में से कौन सा खोज प्रशिक्षण प्रतिमान का चरण कहलाता है? प्रदत्तों का एकत्रीकरण, प्रदत्त चयन से उपागम, प्रदत्तों का एकत्रीकरण, प्रयोगीकरण, स्पष्टीकरण का निर्माण। नीचे आपके कोड दिए गए हैं, इस कोड को चयन करना है और एक नंबर को वृद्धि करना है, अपने स्कोर को बेटर करना है, अपने तैयारी को मजबूत करना है। तो राइट ऑप्शन क्या हो जाएगा साथियों? तो खोज प्रशिक्षण के चरण की बात करें तो प्रदत्तों का एकत्रीकरण, प्रदत्तों का एकत्रीकरण, प्रयोगीकरण, सत्यापन दोनों में और स्पष्टीकरण, ये तीनों हमारे सही दिए गए हैं, लेकिन प्रदत्त चयन उपागम भी हमारा क्या है, रॉन्ग दिया गया है। अकॉर्डिंग टू खोज प्रशिक्षण की बात करेंगे तो यहाँ पे केवल बी वाला ऑप्शन नहीं होगा, बाकी सारे ऑप्शन हमारे हो जाएंगे।
नैतिक विकास की सामाजिक ठेका निर्धारण अवस्था किससे संबंधित होती है? यानी नैतिक विकास की सामाजिक ठेका, ठीक है, कहते हैं ना वो तो मेरा ठेका लिया हुआ है, क्या मैं तुम्हारा ठेका लिया हूँ, ऐसा कुछ बोलते हैं वर्ड लोकल लैंग्वेज में, अपनी ओम भाषा में। तो सामाजिक ठेका निर्धारण जो अवस्था कहलाती है ये किसका है? या नैतिक विकास के देखिए जब भी जिक्र होता है तो एक ही ऑप्शंस करेंगे, बाकी चाहे कुछ भी दिया होगा, कुछ भी कहानी कथन कुछ भी जोड़ा जाए, लेकिन नैतिक विकास का नाम है यानी कि कोहलबर्ग का नाम है। ठीक है, चलिए बात करेंगे अगले प्रश्न की। तनाव को घटाने एवं समायोजन की प्रत्यक्ष विधियां क्या होती हैं? जी हाँ, जो तनाव और चिंतन होता है जिसे हम टेंशन कहते हैं, ठीक है, इसको घटाने और समायोजन की जो प्रत्यक्ष विधियां होती हैं, दूसरे लक्ष्यों का प्रतिस्थापन, बाधाओं का अथवा शोधन का, उदात्तीकरण अथवा शोधन का, या दूसरा मार्ग खोज लेना। नीचे कोड वर्ड दिया गया है, इस कोड के माध्यम से आपको बता देना है। तो तनाव को कम करने एवं संयोजन की प्रत्यक्ष विधियां दूसरे लक्ष्यों का प्रतिस्थापन होता है, बाधाओं अथवा शोधन होता है और दूसरा मार्ग खोजना। फर्स्ट सेकंड एंड फोर्थ की बात करेंगे, अर्थात यहाँ पे जो पहला ऑप्शन दिया गया है वह हमारा सही हो जाएगा। अगला प्रश्न है, सहकारी अधिगम के तत्वों को इंगित कीजिए। जो सहकारी अधिगम तत्व होते हैं, आमने सामने की अंतःक्रिया, समूह कार्य, व्यक्तिगत जवाबदेही या संगठनात्मक अधिगम। तो देखिए सहकारी अधिगम के तत्वों को इंगित करना है, कौन सा हमारा यहाँ पे सही हो जाएगा? तो वह हो जाएगा साथियों आमने सामने की अंतःक्रिया, समूह कार्य और व्यक्तिगत जवाबदेही, यानी कि जो डी ऑप्शन दिया गया है वन टू थ्री हमारा सही हो जाएगा। पच्चीस प्रश्न कंप्लीट कर चुके हैं, पांच प्रश्न और बचे हुए हैं, इनको कंप्लीट करते हैं, इस प्रैक्टिस सेट मॉडल पेपर को कंप्लीट करते हैं और आपका फीडबैक, आपका ओपिनियन जान लेते हैं। किशोरों के मानसिक स्वास्थ्य पोषण के लिए निम्नलिखित में से कौन सा निर्देशन तकनीक सही नहीं दी गई? ठीक है, इस प्रैक्टिस सेट में ज़्यादातर नेगेटिव प्रश्न लिए गए हैं जैसे आपके एग्जाम पर पूछे जाते हैं। ठीक है, तो कठोर कार्य प्रतिस्पर्धा एवं गृह कार्य, ये किशोरों के मानसिक स्वास्थ्य पोषण के लिए निर्देशन तकनीक सही नहीं दी गई है। बाकी हास्य, मित्रता, रुचियाँ, ध्यान एवं आध्यात्मिकता की बात करेंगे, स्वानुशासन, स्वनियंत्रण, सरल शिक्षा शास्त्र, ये तीनों हमारे सही दिए गए, सही निर्देशन तकनीक है। लेकिन आपका सी ऑप्शन जो दिया गया है वह सही निर्देशन तकनीक नहीं दी गई है। अगला है, आदत ज्ञान और अभिवृत्तियों का अर्जन कहलाता है। जो आदत होता है ज्ञान और अभिवृत्तियों का अर्जन कहलाता है, क्या कहलाता है? अनुदेशन, शिक्षण, अधिगम, प्रशिक्षण, क्या कहलाता है? सभी लोग कमेंट कीजिएगा। तो राइट ऑप्शन क्या होगा? आ-, आदत ज्ञान अभिवृत्तियों का अर्जन क्या कहलाता है, उसे ही हम अधिगम कहते हैं। थर्ड ऑप्शन सही हो जाएगा। निम्नलिखित में से कौन से प्रकार के अनुसार अधिगम का प्रकार नहीं होता है? तो अधिगम यानी सीखने, सीखने का कौन सा कौन सा प्रकार होता है? तो सीखने की अगर बात करें तो संज्ञानात्मक अधिगम, निपुणता द्वारा अधिगम और अभिवृत्तात्मक अधिगम, ये हमारे सही दिए गए हैं। लेकिन कल्पनाशील अधिगम जो है यह अधिगम के प्रकार नहीं होगा। According to questions first option सही हो जाएगा।
अगला, निम्नलिखित में से कौन सा शिक्षण का चर नहीं है? देखिए शिक्षण के चर भी होते हैं, इनको भी पढ़ लेना है, तो इन दोनों हम हमें पता हो जाएगा कौन सा चर होते हैं कौन सा नहीं होते हैं। देखिए शिक्षण के चर की अगर बात करें, शिक्षक, पाठचर्या, विद्यार्थी, ये तीन महत्वपूर्ण शिक्षण के चर होते हैं। माता पिता आपके शिक्षण के चर नहीं होते हैं। तीसरा प्रश्न, शिक्षक के लिए श्रेष्ठ संप्रेषण कौशल क्यों महत्वपूर्ण होता है? प्रभावी शिक्षण अधिगम प्रक्रिया के लिए, अभिभावकों से अच्छे संबंध स्थापित करने के लिए, व्यक्तिगत एवं समूहों के शिक्षण के लिए या उसके स्वयं की संतुष्ट के लिए। नीचे कोड वर्ड दिया गया है, इस कोड के माध्यम से आप लोगों को कमेंट करके बताना है कि शिक्षक के लिए श्रेष्ठ संप्रेषण कौशल क्यों महत्वपूर्ण होता है। ठीक है, ये आपको होमवर्क में ले सकते हैं, मॉक क्वेश्चन के लिए ले सकते हैं, या आपको कमेंट करके बताना है। और ये ज़रूर बताइएगा, शेयर कीजिएगा, तीस में से आप लोगों का फीडबैक क्या है, किस टॉपिक पे आपके कठिनाई ज़्यादा होती है, ज़्यादातर हम उस टॉपिक पर फोकस करेंगे। ठीक है, जिस टॉपिक के ज़्यादा प्रश्न पूछे जाते हैं, उन ज़्यादा प्रश्न लिए जाते हैं उन टॉपिक से, ताकि आप लोगों की बेहतर तैयारी हो सके और इस बार एक से एक आप लोग परसेंट जो है सिलेक्शन पा सके, अपने सपने को साकार कर सकें। मैं आपके साथ jaiswal sir जल्द मिलता हूं आपकी अगली क्लास, अगले प्रैक्टिस सेट पर। सभी मित्रों को जय हिंद, वंदे मातरम।